दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो आप लोगों को उलझा देने वाली है। आज मैं एक ऐसे व्यक्ति की बात करने जा रहा हूँ जो इस दुनिया का था ही नहीं। इस व्यक्ति ने पूरे जापान को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। यह आज भी रहस्य बना रह गया है कि क्या यह शख्स का Time Machine के साथ कोई ताल्लुक है? कहीं यह व्यक्ति कोई समय यात्री तो नहीं था? इन सवालों का जवाब तो मिल नहीं पाया, लेकिन आज मैं इसकी पूरी कहानी बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, मैं उज्जवल स्वागत करता हूं हमारी यूट्यूब चैनल पे। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। कभी-कभी हमारी दुनिया में ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, ऐसी घटनाएं घट जाती है जिस पर यकीन करना बेहद मुश्किल हो जाता है। ऐसी ही घटना उन्नीस सौ चौवन में हुई जिसे आज भी सुलझाया नहीं जा सका। यह कहानी जापान के टोक्यो की है। टोक्यो में एक हेनेडा नामक एयरपोर्ट है। इस एयरपोर्ट पर दोपहर के लगभग साढ़े बारह बजे यूरोप से एक फ़्लाइट लैंड करती है। फ्लाइट से सभी यात्री एक एक करके उतरने लगते हैं। सभी यात्रियों की तलाशी ली जाती है। फ्लाइट इंटरनेशनल होने के कारण सभी यात्रियों के पासपोर्ट और वीज़ा चेक किया जाता है। जब सभी यात्रियों की जांच हो रही होती है तभी एक व्यक्ति ऐसा फ्लाइट से उतरता है जिसे देखकर अधिकारियों को उस पर संदेह होता है। उस व्यक्ति का जब पासपोर्ट और वीज़ा चेक किया जाता है तो उसे देखकर वहां के अधिकारी चौंक जाते हैं, क्योंकि उन लोगों ने वैसा पासपोर्ट इससे पहले कभी नहीं देखा था। वह अधिकारी रोजाना सैकड़ों यात्रियों का वीज़ा चेक करता था, लेकिन उसने पहले कभी इस तरह का वीज़ा नहीं देखा था। जब अधिकारी ने वीज़ा खोला तो और चौंक जाता है, क्योंकि उसके पासपोर्ट पर जिस देश का नाम लिखा था वह उस देश के बारे में पहले कभी नहीं सुना था। दुनिया में लगभग 250 के आसपास देश है, लेकिन पासपोर्ट पर जो नाम लिखा था वह नाम उसने कहीं नहीं सुना था। उसने उस पासपोर्ट पर नाम देखकर चौंका और अपने सहकर्मी से पूछा कि टोरेट कौन सा देश है। वह यह सब देखकर अधिकारी ने वर्ल्ड का मैप निकाला और उसमें देखा, लेकिन टोरेट नाम का कोई देश उसे नहीं मिला। जब उसे कहीं नहीं मिला तो उसने उस व्यक्ति से पूछा, आप कहाँ से आए हो? तो उस व्यक्ति ने जवाब दिया, मैं टोरेट से आया हूँ। अधिकारी ने बताया उसे कि उसके देश का नाम उससे पहले कभी नहीं सुना है और वर्ल्ड मैप में भी नहीं है। वह व्यक्ति बार बार यही कह रहा था कि मैं टोरेट देश से आया हूँ, यह मेरा पासपोर्ट है और यह मेरा वीज़ा है। उस व्यक्ति ने बताया, मैंने पहले भी कई देशों में ट्रैवल किया है। उस अधिकारी ने फिर उससे उसका पासपोर्ट चेक किया तो देखा वह पहले भी यूरोप के कई देशों में ट्रैवल किया है और वहाँ के वीज़ा भी लगे पड़े हैं। उसने उस पासपोर्ट पर लगी मोहरों को चेक करता है, वह भी असली थी। ये सभी चीज़ों के बाद वह अधिकारी उस व्यक्ति से जापान आने का मकसद पूछता है तो वह बताता है कि वह बिजनेस की मीटिंग के लिए आया है। लेकिन यह सारी चीज़ें देखने के बावजूद उस अधिकारी के मन में यह था कि उसने इस देश का कभी इससे पहले नाम क्यों नहीं सुना है। उसके द्वारा दी गई जानकारी से अधिकारी संतुष्ट नहीं होता है और वह बात अपने से बड़े अफसरों को बताता है।
अफसर लोग सुरक्षा अधिकारी को उसे अलग से लाने का आदेश देते हैं और उसे ले जाया जाता है। फिर सुरक्षा अधिकारी द्वारा उसकी पूरी तलाशी ली जाती है। उसके पासपोर्ट और वीज़ा को देखा गया और वह जो भी है वह असली निकला, लेकिन मामला आगे नहीं रुका क्योंकि पासपोर्ट के ऊपर टोरेड लिखा हुआ था। उससे अफसरों ने पूछा कि यह बताओ कि देश तुम्हारा है, तुम इसे जानते हो? तो उसने कहा हाँ। अब उसके सामने उन अफसरों ने वर्ल्ड मैप रखा और बोला कि ये दुनिया का नक्शा है, दुनिया के तमाम देश इस नक्शे पे हैं, तुम ये बताओ कि तुम्हारा देश इस नक्शे में कहाँ पे है। उसने नक्शा देखा और थोड़ी देर बाद ज़्यादा वक्त भी नहीं लिया, उसने उंगली मैप पर रख दी, लेकिन उसने उंगली जिस जगह पर रखी थी वह देश का नाम एंडोरा निकला। फिर अफसरों ने उससे कहा कि ये एंडोरा देश है। वह चौंकता और कहता है कि ये टोरेड है, एंडोरा कब हो गया? अब उसके कागज़, उसका पासपोर्ट, उसका वीज़ा और जो वह व्यक्ति बोल रहा था वह सब सच है, लेकिन सवाल यह था कि फिर वह देश वर्ल्ड मैप में क्यों नहीं है और इस देश के बारे में पहले किसी ने क्यों नहीं सुना है। अब बड़े अफसर उसे जाली कागज़ बनाने में माहिर बताते हैं और यह बात अपने हेड ऑफिसर को बताने के लिए उसे एयरपोर्ट के करीब के होटल में ले गए और कहा कि जब तक आपका क्लियरेंस ना हो जाए और आपके देश की सच्चाई सामने ना आ जाए तब तक आप इसी होटल के अंदर रहेंगे। उस होटल के बाहर कुछ सुरक्षा अधिकारियों को तैनात कर दिया गया। जब जांच शुरू हुई और वह जिस कंपनी के बारे में बता रहा था, जब उस कंपनी से पूछा गया तो उस कंपनी ने इस व्यक्ति को पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसके द्वारा बताए गए होटल में जांच होती है तो पता चलता है कि उसकी कोई बुकिंग नहीं हुई थी। अब उन्हें लगता है कि वह व्यक्ति झूठ बोल रहा है तो अधिकारी लोग होटल जाते हैं, तब तक शाम हो चुकी होती है। जब उसे शाम को खाना देने के लिए अंदर ले जाया जाता है तो पूरा कमरा बिखरा होता है और वह व्यक्ति और उसका सामान पूरा गायब होता है। अब युवा के अगले दिन इसका फैसला किया जाएगा। अगले दिन सुबह सुरक्षा गार्ड दरवाज़ा खोलता है तो दरवाज़ा तो खुला हुआ था। पूरे कमरे को ढूंढ मारता है, वह मिलता ही नहीं और कहीं से भागने का रास्ता भी नहीं था। कमरे से उसके दो कपड़े व पहनने का सामान उसके लॉकर में ही रखा था। उसको इजाज़त दी गई थी कि अपने साथ रखने वो सारी चीज़ें गायब हैं और वो खुद भी गायब है। अब वो हैरान फौरन अपने अफसरों को खबर करता है। उधर एयरपोर्ट अथॉरिटी के पास जब ये खबर पहुंचती है तो वो हैरान हो जाते हैं। सुरक्षा के घेरे के अंदर रखा गया उसके सारे दस्तावेज जो गायब हैं। होटल से वो रहस्यमय तरीके से सब कुछ गायब रहता है। एयरपोर्ट अथॉरिटी से उसके सारे पासपोर्ट वीज़ा जारी किए गए। अब हर कोई हैरान है कि कैसे पेन पासपोर्ट जिस देश का है वो देश इस दुनिया में है ही नहीं, और वो शख्स जो पासपोर्ट पर वीज़ा और यूरोप का दौरा करने की बात कर रहा था वो सारे वीज़ा ओरिजिनल है, लेकिन वो अचानक रात को अपने कमरे से रहस्यमय तरीके से भरी सुरक्षा घेरे को तोड़कर गायब हो जाता है।
उसका सामान उससे भी ज़्यादा महफूज जगह पर रखा गया था। वो सारी चीज़ें गायब हो गई थी। आखिर यह क्या था? कुछ लोगों ने कहा कि ये रहस्यमय शख्स शायद इस दुनिया में गलती से आया और गायब हो गया। कुछ लोगों ने अंदाज़ा लगाया कि ये time machine का चक्कर है और time machine के जरिए वो गलती से यहाँ, या फिर उसे लगा कि अब उसका पोल खुल जाएगा, सारी चीज़ें खुल जाएगी तो वो गायब हो गया। लेकिन जितनी कहानियाँ भी चलती रही, जांच भी हुई, लेकिन कोई फ़ायदा उस शख्स के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें लिखी गई और ये ख़ास तौर पर किताब भी लिखी गई है जिसका नाम है द रिटर्न ऑफ पॉसिबिलिटी। इस शख्स के बारे में क्या है, क्या हो सकता है, कहाँ से है, किसी दूसरे ग्रह से आया या time machine की वजह से आया, यह रहस्यमय शख्स था या उसकी असलियत क्या थी, इसे अभी तक तो सुलझाया नहीं जा सका। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस शख्स के बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।